नमस्कार दोस्तों वेलकन टू पीके इस्पेसर क्लासेज पीके इस्पेसर क्लासेज मैं आपका स्वागत है दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे यूपी टेट नोटिफिकेशन और कब होगी इसके परिछा और इसके साथ दोस्तों जो 952445 पोस्ट आने वाली है टीचरों के उसके बारे में भी बात करेंगे तो चले स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करता हूं जो चैनल पर पहली बार आये हैं तो सस्क्राइब लेजे मेरा चैनल क्योंकि इसी प्रकर से आपको वीडियो मिलता रहेगा साथ ही बेल आइकन को करें कि मेरी आने वाली निव वीडियों का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा चले दोस्तों स्टार्ट करते मैं आपको दिखाता हूं आज बड़ी बहुत बड़ी निव जाई है दोस्तों यहां पर देखें आपको मेरे पास है इंदुस्तान का पेपर आज का है लखनौ का मौका पंचान 2000 सिच्छक भरती परिच्छा दिसंबर तक इसमें देखें साब साब नोटिफिकेशन क्या क्या लिखा आपको पड़के बताता हूं प्रदेश का पंचान 1445 सिच्छक भरती की सुरुआ सितंबर की दूसरे पकवाड़े में करे गया ध्यापक पादरता पर 28 अक्टूबर को होगा टीटी का आपचारिक आदेश गुरुआर को जारी हो सकता है इसके बाद सरकार भरती की परिक्रिया शुरू करेगी और 31 दिसंबर तक इसे पूरा करने की योजना है इसके लिए नवंबर में पंचान 2445 सिच्छक भरती का सासना देश जारी होगा औ और दिसंबर के पहले हफते में सिच्छक भरती की लिखित परिच्छा होगी सिच्छक भरती 31 दिसंबर तक पूरी कर ली जाएगी राच सरकात 2019 के लोग सभा चुनाओ में जाने से पहले इस भरती की शुरूआत कर देगे देना चाहती है ताकि इसका पूरा लाब में मिल सके लोग सभा चुनाओ की अधिसूचना दिसंबर में जारी होने के समभावनाते दोस्तों आप देख सकते हैं कि चुनाओ से पहले-पहले आप लोग की सारी प्रिक्रिया पुरी हो जाएगी तो आप लोग लिए गुड नहीं हो जाए और आपको मैं बसाफ साथ य कर दी है यह आपने नहीं देखा तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बाक्स में इबियस का जो है लिंक देदूंगा आप वहां से देख सकते हैं इसी प्रकार से आप लोग का सीटेट और यूपीटेट दोस्तों दोनों का क्लास स्टार्ट हो गई है तो इसलिए मैंन मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो कंडिड़ेट अभी नए जा हैं वो चैनल पर पहली बाद सस्क्राइब कर लिजे क्योंकि इसी प्रकार से आपको वीडियो और रोज प्रते एक दिन आपको दोस्तों जो भी मौक्टेस्ट मिलेगा वो परदे आपको मिलता रहेगा धन् घnek जोस्तों कर से लजे नाएब कर वोदे इन आपको लावत कर दोके आपको दोस्तों अवी को मौक्कर फोस्तों अव कर दोके तक वोस्तों है